नहीं, आपको भगवान के दर्शन जहां आपके भावना और प्रेम उमड़ा वहाई दर्शन हो जाएंगे पेडों में, पंचियों में, पशों में, नरों में, बानरों में, बच्चों में, बूडों में, जवानों में प्रेम के भी नाकाम नहीं चलता प्रेम नहीं इसलिए तो फोजबाटे गड़ें सारे संसार के एक देश दूसरे देश से डरा हुआ है प्रेम नहीं प्रेम नहीं इसलिए तो एक भाई भूका मरता है और दूसरा राज मेलों में बैठा है प्रेम नहीं प्रेम की बिना कोट का चरी है ने क्या जो रहते हैं इनकी प्रेम हो तो कोट का चरी हो क्या जो रहते हैं प्रेम नहीं इसलिए केस होते हैं मर्डर केस होते हैं रेप केस होते हैं ढाके डलते हैं कोट का चरी होते हैं पुलिस, फॉज, भाटे, सब बंदोबस्त होते हैं, प्रेम नहीं, प्रेम के हिर्दे में, जिनके हिर्दे में प्रेम होता है, वह सारे गुण बिद्दमान हो जाते हैं, और पर्मेशन वहाई प्रगट होते हैं, जा प्रेम होता है, उससे पहले नहीं, इसलिए किसी मान शैर ने काया कि जर्रे जर्रे मैं जा की भगवान की लेकर किसी आखवाले ने इसकी पहचान की आख तो नहीं चाहिए कोई ज्ञान चक्षू, कोई अनभव का चक्षू होना चाहिए यह रिलाइजिशन होना चाहिए और वो रिलाजिशन सत्वगुन से नीचे नहीं प्राप्त होता, जो रिलाजिशन की भगवान बात कर रहे हैं, वो सत्वगुनी ब्यक्ति के हिर्दे में अनुभव होता है उस परमीश्वर का, उस प्रकर्ति के सौंदरिये का, उस फूल की खुश्वु को पहचानने और जा होता है, एक मैंने सुना है, किसी संत महात्मा जी के मूँ से, एक माली एक बाग के अंदर नाच रहा था, खिले हुए फूलों को देख करके, क्योंकि माली नहीं उनको बोया था, सीचा था, सुधारा था, क्यारियों को, बाग को, जो फूल खिले, तो नाच रहा था, अकेला मस्त, एक सुनार भी वाकिंग करने उस पार्क में चला गया, उसने बोला, अरे भाई, नाच क्यों रहा हो, क्या हो गया तुमको, बोलो देखते नहीं, ये फूल, साक्षा बगवान के जैसे दर्शन हो रहे हैं, बगीचा महक र मुझे, मैं नाच रहीं तो क्या करूँ, मुझे बहुत आनंद आ रहा है, आनंद भगवान का रूपे द्यान रखिए, सच्चा आनंद, सुनार ने पूछा, मुझे बतलाओ तो सही, इन फूलों में है क्या, कहा है भगवान इन में, कहा है आनंद इन में, तो उसने जरनी आ रहा है, तो सुनार को फूलों में खुश्वू या आनंद का, या प्रेम की खुश्वू कैसे आए, सुनार के इर्दे में, मन मस्तिस्क में तो सोना ही सोना है, वो कसोटी पे जब तक नहीं कसले, उसको कैसोने को भी और रिजेक्ट कर देगा, जब तक प्रूफ न चाहिए, माली का इर्दे चाहिए, जिस माली ने उन बीजों को बोया, अंकुर निकले, सीचा, पौदे बड़े हुए, और उमें नाना प्रकार के, फूल निकलने लगे, और फूलों से खुश्वू, महग गया पूरा पाग, तो माली नासता है, माली ने जो अनभव किया, वो सुनार कभी स्वपने भी नहीं कर सकता, सतोगुन के अंदर अनभव उस परमात्मा का जलकता है, रजोगुन तमोगुन में नहीं, रजोगुन में संसार का अनभव जलक सकता है, तमोगुन में वो भी नहीं जलकता, तमोगुन नामी तमोगुने, तम यानी अंदकार, जो अंदकार में जी रहा है, जो अंदा होके अपनी जीवन को जी रहा है, अंदों को आखें दी, जी ससने, ऐसे ही अंदों को आखें दी थी, ये मैं सोचो कोई आख फूट गई थी रोग उसको आख प्रदान कर दी, नहीं, ऐसे महापुरुष, ऐसे जिनको भगवान का अउतार कहा है, ये ऐसे चमतकार नहीं दी कहाते हैं, छोटे मोटे, ये तो पूरे समाज को लावानुईत करने आते हैं, जो अंदे थे, जो अंदकार में जीवन जीते थे, उनको आखें दी थी, जी ससने, मुर्दों को जिन्दा किया था, जो जिन्दी को मुर्दे के समाज जीते हैं, बीमारों को स्वस्त किया था, जिनके मन, बुध्धी, एहंकार बीमार हैं, जो इस जीवन को बीमारों की तरह खायलों की तरह जीते हैं बीमार जैसे बीमारी हो गई हो, रोग लग गया हो बुद्धी में जंक लग गई हो, बिचारों में पाला पड़ गया हो ऐसे चीते हैं बीमारों करके उन बीमारों को स्वस्त किया, तंदृस्त किया जैसे चैतन महाप्रुभुजी ने नचाया, चैतन महाप्रुभुजी ने डाकूँ को नचाया, चोरों को नचाया, जिनके पाउं कभी नाचना सीखे ही नहीं, उनको नचाया, सोतों को जगाया, कोई भी महापुरुष सोतों को जगाया ने आता है, अंदों को आखे देता है, बहरों को कान देता है, कि सुनो, अरे सुनो, कैसी ध्वने आ रही हैं, उस परमात्मा की मुरली बज़ रही है, मुरली की ध्वन सुनो, इन हवाओं के मैध्यम से, सर्वत्र, संगीत, बद्ध है सारा, बिश्व, ज़रा सुनो, उसके पवित्र नामों को सुनो, उन में कितना रस है, उनका पान करो, चैतनमा प्रूप जी, हरे कृष्ण, हरे कृष्ण, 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 हरे हरे, हरे राम, हरे राम, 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 हरे हरे, इसका पान करो, गुरुनानक देवजी ने भी वोई सर्वन शक्ति दी सुनने की शक्ति दी बेरों को कान दी अंदों को आखे दी बीमारों को स्वस्त किया और जो सोये हुई है उनको जगाया जो सो रहे थे सोते सोते जिन्दगी जीते हैं उनको होश ही नहीं है सोते आदमी को कुछ होश होता है सोय होई आदमी के उपर चाहे मच्छर काटे है या साप निकल जाए उपर से उसको पता ही नहीं है कोबरा निकल रहा है सरीर के उपर से सोय होई आदमी को पता नहीं है गर में आग लग रही है उसको पता नहीं चलता कि एक सोय पड़ा है, खणाटे मार रहा है लिए कोई जगाने वाला चाहिए कि अरे मूर्ख खड़ा हो, घर में आग लगी हुई है भार निकल भाग के संतों नहीं यही कहा कि संसार दावा नल लीड लो कहा यह संसार में दावा नल लगी हुई है दावा नहीं लेकिन जो मूर्खित पड़े हैं सोय पड़े हैं, उनको कैसे मालूम चले कि वो कहेंगे दावा नहीं कहा है अरे मदिरा ले हैं, वैश्चा ले हैं, कसीनो हैं कार हमारे पास है, हम प्रमन कर सकते हैं धन है, पैसा है किदर आग लग रही है भाई, हमारा सेफ डिफोजिट है बैंक में, बैंक बैलेंस है स्वीज बैंक में खाते हैं, किदर आग लग रही है हमको तो नहीं नज़ा था, ये बेकारी की बात मत करो नहीं, जिन्होंने रिलाइस किया इस अगनी को उन्होंने कहा, कि संसार दावा नल है संसार दावा नल ली धेलो का त्रानाय कारुन्य घना घनत्वम टापतश्य कल्यान गुनार नवश्या बंदे गुरो श्री चरनार विंदम जिन्होंने जाना उन्होंने कह, बुद्ध ने जाना बतलाया मावीर ने जाना बतलाया, गुर्णानक देव ने जाना बतलाया चैतन मापुरू ने जाना बतलाया, भक्ति बिनोठ ठाकुर ने जाना बतलाया प्रभुपाजी महराज ने जाना बतलाया रामकृष्ण परमंस ने जाना बतलाया जीसस ने जाना बतलाया मौम्मद ने जाना बतलाया जिनोंने अनुभव किया उन्होंने बतलाया समाज को कि दावा नल है निकलो यहां से काँ फसे हुए हो कहा ये भोग विलास्वा में उत्रे हुए हो नहीं हमको यूटर्न लेना चाहिए समाज बहुत विक्षिप्त दशा में है बहबीत है एक से दूसरा बहबीत है देखिए जड़ा पड़ोसियों कोई एक पड़ोसियों कोई दूसरे से बहबीत है चोर पुलिस वाले से बहबीत है पुलिस वाला चोर से बहबीत है पाकिस्तान इंडिया से बहबीत है इंडिया पाकिस्तान से बहबीत है अमेरिका, रसिया, जर्म, लेंडन कोरिया, साउथ कोरिया, नौर्थ कोरिया, चापान, चाइना एक दूसरे से बहबीत है पूरा समाज बहबीत है एक ब्यक्ति दूसरे ब्यक्ति से बहबीत है एक जानवर दूसरे जानवर से बहबीत है लेकिन मनश्य से सारा बिश्व बहबीत है तो मनुष्य की दशा गलत है मनुष्य जिस डाइरेक्शन में जा रहा है वो बिल्कुल गलत है तो यूटरन ले सकता है आज भी यूटरन ले सकता है सुख पाएगा सुख ही होगा निरोग ही होगा जागेगा सोये से बचेगा दावानल से आयो सत्व बल आरोग्यो सुख प्रीती विवर्दना तो प्रेम से अपना गट बरेगा यूटरन ले लेगा तभी दिशा परिवर्तन करने से और कोई जरिया नहीं है सुख के लिए डोलत रहे हैं कभी लंडन से इंग्लेंड इंग्लेंड से अमेरिका सुख प्राप्त करने लिए मिलेगा नहीं थोड़ी देर के लिए क्षणिक सुख को सुख माल ले कि आईस क्रीम खा रहे हैं या कार में गुम रहे हैं या एरोपलेन मोड रहे हैं ये क्षणिक सुख इसको सुख नहीं खा शास्त्रों ने आईस क्रीम के सुख को सुख नहीं कहा क्योंकि इस सुख के पीछे दुख खड़ा है वो च्छाया पढ़ रही है तुमारे उपर लेन पता नहीं चल रहा उस दुख की उस कार की उस पैसे की दोड की यह वो जो तिजोरी भर लिए उसके पीछे बड़ा दुख भेंकर दुख खड़ा है यह जो चट खा रहे हैं पी रहे हैं मदिरा क्या मदिरा की पीछे दुख नहीं कड़ा मदिरा पीने से ब्रेन नश्ट हो जाता है वैग्यानिक प्रूफ है तो ब्रेन ही नश्ट हो गया तो आपका क्या हाल होगा भगाण सुरी कृष्ण कहते हैं कि बुद्धी नासो प्रणश्चती जिस व्यक्ति की बुद्धी नश्ट हो जाती है उसका तो पतन निश्चित है तो वो तो आप देख सकते हैं आपकी बुद्धी और मन ही बिक्षिप्त है तो आपको कौन इस जीवन में सफल व्यक्ति कहेगा आहर फाउंडिशन है आपकी जीवन का आपके सुख का आयू का बल का आहर को सुधारना चाहिए बल भी मनो बल है आत्म बल है शारीरिक बल है ये तीनों प्रकार के बल आहर पर डिपेंड करते हैं आहर शुद्धी सत्व शुद्धो जिस ब्यक्ति का आहर शुद्ध होता है उसकी बुद्धी शुद्ध होती है उसका अंतेकरन शुद्ध होता है आहर से और कोई जरिया नहीं है आहर ही बिगड़ा हुआ है बिक्षिप्त है वाइलेंटिव है हिंसक आहर करते हैं प्रकर्ति के विरुद जो आहर ग्रेंड करते हैं उससे तो विनाशी होता है समास का सभी का नहीं गव का या बैल का या भेंस का या हाती का घोड़े का आहर घास है वो घास में खुश रह सकते हैं स्वस्त रह सकते हैं बलिष्ट रह सकते हैं, बुद्धी इस्थिर रह सकती है, भाई दूसरे तुम आहार करवाओगे, तो वो बेकार हो जाएंगे, लोग गोडे को भी जोड़े दस्तिमांस खलाते हैं, रेस में बगाने के लिए, वो गोडे गोडे नहीं रहे, वो तो अपने जैसे ही बना लिय उन्होंने, अद कचरे कर दिये, ना इदर के रहे, ना उदर के, उससे अच्छे तो जबी थे, जो घास खाते थे, तभी उनमें शक्ती थी, सोच समझ थी, दोडने की सब परकार से बल था, लेकिन मनुष्य के संपर्ग में आके, जो भी जानवर आएगा, वो भी बिगड क्योंकि मनुष्य बिगड़ा हुआ है, मनुष्य प्रकरती के खिलाप चलता है, लाव अफ नेचर नहीं मानता, तो इतार्तम अगर प्रकरती के साथ नहीं है हमारा, तो हम दुख ही होंगे, और क्या होगा? आयो सत्तो बलारोग्य सुक प्रीती विवर्दना, रश्याह इसनिक दाह, इस्थिरा हिर्द्या, आहारा सात्विक प्रिया, ये सात्विक प्रिया, ये सात्विक आदमी के प्रिये भोजने, इसनिक दचिकने, घी, दूद, मलाई, मक्कन, इस्थिरा, जो बुद्धी को, मन को वीरिये को इस्थिर रख सकें चलाए मान बुद्धि वाले को देखिए बंदर से भी नीचे गिर जाता है इस्तिती में जिसका मन बुद्धि चलाए माने वीरिये चलाए मान होता है तो किदर भी यू बहाता है भूग बिलासों में चला जाता है यह सब इस्थिर होनी चाहिए, तो इस्थिर तभी रेंगे जब हम आहार करेंगे, हमारा डवलप्मेंट इस्थिर रखने वाले आहार से होगा, और वो सतोगुणी आहार है, भगवान कहते है, इर्दे को खुश करने वाले आहार, इसनिक दहा, चिक नि, रश्या, रस्युक्त, रसीले, रस कहते हैं जूस को, जूस वाले, रसीले, गन्य का रस है, औरेंज का रस है, आम रस है, अंगुर का रस है, औरेंज इत्यादी, अने को रस है, एक नि, अनार का रस है, शराब के लिए नहीं कहा जा रहा कि शराब सतोगुनी है कि ये भी तो अंगुर की बेटी है नहीं, ये सड़ा हुआ अंगुर है सड़ी दशा में गया हुआ तो तमोगुने इसलfilm को तमोगुन बोला है अंदकार में ले जाती है शराब अंदकार का मतलब यह नहीं कि आपको सूरिये से उजाले से दूर कर दे कि हमने तो टूब लाइट जला रखी हैं सारा शेर जगमगा रहा है दिन के प्रकाश में रह रहे हैं काम अंदेरे में अंदकार में बुद्धी बनाती है अंदकार में बिचारों में दोड़ाती है जूटी दुनिया में जीना सिकाती है हिंसा बढ़काने वाला आहार है डराने वाला आहार है नियत खराब करने वाला आहार है शराब पी के आदमी अपने कोई भूल जाता है पिर दूसरे को क्या पहचानेगा झाल झाल झाल